नमस्ते दोस्तों, मैं हिमालयन फेरिया स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे YouTube channel पर। फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं बना रही हूँ हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला के ऊपर। फ्रेंड्स, मैंने अक्सर देखा है स्टूडेंट एचपीयू को गूगल पे या यूट्यूब पे सर्च करते हैं तो फिर भी उनको एक प्रॉपर वीडियो एचपीयू का नहीं मिल पाता है। तो आज मैंने ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए बनाया है जो आज के बाद एचपीयू को अगर सर्च सर्च करेंगे तो वो अच्छे से मेरे वीडियो के माध्यम से एचपीयू के बारे में जान सके। फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखा करो, क्योंकि अगर आप वीडियो को आप स्किप करके देखते हो तो आपको वीडियो का ना टॉपिक पता चलेगा और आपको मज़ा भी नहीं आएगा। फ्रेंड्स, तो चलते हैं आज मेरे साथ देखते हैं एचपीयू को। फ्रेंड्स, चलते हैं हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला। तो एचपीयू जाने के लिए हमें सबसे पहले समर हिल जाना होता है और अगर आप शिमला आते हो तो आपको न्यू बस स्टैंड जो शिमला है और ओल्ड बस स्टैंड जो शिमला है वहाँ से डायरेक्ट बस लेना होता है समर हिल के लिए। इस वक्त तो मैं बालूगंज में हूँ और जीके में एक क्वेश्चन बहुत आता है कि एडवांस स्टडी कहाँ है, और देखिए ठीक मेरे सामने ये बोर्ड लगा है एडवांस स्टडी का। तो यहीं से एडवांस स्टडी के लिए गाड़ियाँ जाती है और बहुत सारे रास्ते हैं एडवांस स्टडी जाने के। फ्रेंड्स, तो इस वक्त हल्की हल्की बारिश हो रही है शिमला में, तो देखते हैं आज वीडियो बनता है या नहीं बनता है। कोशिश करूंगी कि आज वीडियो मैं बना ही लूं और आप सभी को दिखाई दूं एचपीयू। पहुंच गई हूं मैं समर हिल चौक। आपको पूरा एचपीयू दिखाऊं उससे पहले मैं पेट पूजा कर लेती हूँ क्योंकि मुझे बहुत भूख लग रही है। तो हमेशा की तरह मैं यहाँ आ गई हूँ स्वाद फूड पॉइंट पर। यहाँ मेरा फेवरेट है ये जगह, मुझे बहुत पसंद है। जब भी मुझे आलू के पराठे या किसी भी चीज़ के पराठे खाने का मन करता है तो मैं जल्दी जल्दी यहाँ आ जाती हूँ। तो चलिए पहले मैं एक बार पेट पूजा कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ आप सभी को। फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं एचपीयू के लॉ डिपार्टमेंट से। ये जो सामने आपको बिल्डिंग दिख रहा है ये एचपीयू के लॉ डिपार्टमेंट की बिल्डिंग है और ये डिपार्टमेंट सबसे बड़ा माना जाता है क्योंकि यहाँ पर हर साल सौ जो बच्चे हैं वो एडमिशन लेते हैं। जनरल और एसटी एससी के लिए थोड़ा जो कट ऑफ होता है वो थोड़ा ऊपर नीचे होता है, जैसे थर्टी फाइव फोर्टी के आसपास। तो आपको मैं ये इस बिल्डिंग को सामने से दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, ये लॉ डिपार्टमेंट है, ये सामने से कुछ इस तरह दिखता है। यहाँ पे काफ़ी खाली स्पेस सामने दिख जाता है। यहाँ के जो स्टूडेंट है वो अक्सर यहाँ पे बातें किया करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें अगर है तो वो भी डिस्कस किया करते हैं। इस जगह से मेरी भी काफ़ी यादें जुड़ी है क्योंकि जो सोशोलॉजी और सोशल वर्क डिपार्टमेंट है वो भी इसी के एक वाले फ्लोर में है। तो फ्रेंड्स, आजकल तो ये पूरा कैंपस खाली है। इवन जो नए बच्चे जिन्होंने एडमिशन लिया है वो भी यहाँ नहीं पहुँच पा रहे हैं। कोविड के कारण आजकल स्कूल कॉलेजेस सब कुछ बंद है, तो ये कैंपस खाली खाली कुछ अजीब सा लग रहा है। बाकी वक्त ये पूरा का पूरा कैंपस भरा रहता है।
देख सकते हो आप, मैं नीचे से ऊपर आ गई हूँ। यहाँ से कुछ इस तरह दिखता है। यहाँ तक गाड़ियाँ भी आ जाती है। ऊपर के लिए ये पिंक पेटल के लिए रास्ता जाता है। मैं ऊपर नहीं जाऊँगी अभी, आप सभी को पहले नीचे लेके चलती हूँ। यहाँ से नीचे बीएड एमएड का डिपार्टमेंट है, साथ में जो वार्डन है, चीफ वार्डन, उनका ऑफिस है, डीन का ऑफिस है, साथ में ट्राइबल स्टडीज़ भी है और एचपीयू का कैफेटेरिया भी यहाँ से नीचे ही है। ये जो साथ वाला बिल्डिंग है ये ट्राइबल स्टडीज़ भी यहाँ पे है और चीफ वार्डन का ऑफिस भी है, डीन का ऑफिस भी है। अगर आपको कोई काम है तो आप यहाँ से अंदर जाओगे। साथ में नीचे को यहाँ पे कैफेटेरिया भी है। यहाँ पे बाहर के मुकाबले जो रेट है थोड़ा सा कम है। तो अगर आप ट्राइबल्स के बारे में जानना चाहते हो तो आप यहाँ से अच्छे से जान सकते हो। साथ में ये बिल्डिंग है, गांधी भवन है इसका नाम। एचपीयू बहुत सारे एग्ज़ाम करवाता है तो स्टूडेंट के जो एडमिट कार्ड है उसमें नंबर मतलब कि बिल्डिंग का ये भी आ जाता है गांधी भवन, तो वो यहाँ पे है। ये बीएड और एमएड का ही डिपार्टमेंट है। तो देखिए ये बिल्डिंग कुछ ऐसा दिखता है। ये है एचपीयू का प्राइमरी हेल्थ सेंटर। यहाँ पे थोड़ा बहुत इलाज आप सभी का हो जाता है। कोई छोटी मोटी इमरजेंसी हो उस वक्त यहाँ पे डॉक्टर्स है तो इलाज हो जाएगा। तो यहाँ पे जो एचपीयू का स्टूडेंट है, टीचिंग स्टाफ है, नॉन टीचिंग स्टाफ है, उसके लिए भी यहाँ पे फैसिलिटी है। तो यहाँ से आगे के लिए रास्ता जाता है बिजनेस स्कूल्स, कॉमर्स, जो कॉमर्स वगैरह के डिपार्टमेंट है, इकोनॉमिक्स वगैरह, वो यहीं से आगे है। तो यहाँ से आगे के लिए रास्ता जाता है। और यहाँ देखिए, यहाँ पे लिखा है प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। तो आप यहाँ से अंदर को चले जाओगे, ये यहाँ से अंदर, और आगे की तरफ जाओगे आप कॉमर्स डिपार्टमेंट के लिए। काफ़ी बड़ा बिल्डिंग है ये, आप देख सकते हो। अंदर मैं जाके आपको दिखा नहीं रही हूँ, बाहर से ही आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि अंदर जाके दिखाने लगूँ तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा और वीडियो भी काफ़ी लंबा बनेगा।
जब भी एच पी आओगे इसी रास्ते से आओगे, जब भी आप ओल्ड बस स्टैंड से या न्यू बस स्टैंड से आओगे तो आते ये देखिए, ये कुछ तरह इस तरह यहाँ पहुँचोगे आप। ये बसेस यहीं तक आती है और यहीं से वापस जाती है। इसके अलावा नीचे की तरफ लोअर समर हिल जाते हैं, सांगटी जाते हैं, काफ़ी सारे रास्ते हैं यहाँ से नीचे। तो जैसे ही आओगे, सबसे अच्छी खासियत यहाँ की ये है कि यहाँ देखिए मंदिर, सबसे पहले आते ही तो यहाँ पे मंदिर है, लेकिन यहाँ पे लिखा है प्रवेश वर्जित, तो यहाँ पे आप दर्शन कर सकते हो। कुछ अच्छी आपकी इच्छाएं हैं, कुछ पढ़ाई से रिलेटेड वो मांग सकते हो। और फिर यहाँ इस तरह ये चौक है, ये देखिए साथ में ये जो नीचे शॉप्स है ये बुक सेलर की शॉप्स है। आप मैं अगर यहाँ से कोई बुक्स वुक्स लेना है तो आपको यहाँ से मिल जाएगा सब कुछ।
यहाँ पे पोस्ट ऑफिस भी है, तो इसके पीछे एटीएम भी है। कुछ काम है तो आपका यहीं से हो सकता है पोस्ट ऑफिस वाला।
दोस्तों, यहाँ पर आप सभी को बैंक भी मिल जाएगा। अगर आपका कोई बैंक का काम है तो यहाँ पे स्टेट बैंक, कोऑपरेटिव बैंक वो भी मिल जाएगा। और जैसे ही आप गेट से अंदर एंटर करते हो ना फ्रेंड्स, ये सुंदर सा जो ये है, जो अभी हाल ही में बना है, ये दिख जाता है। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय लिखा है, काफ़ी अच्छा ये दिखने में लगता है। साथ में पीछे साइंस ब्लॉक है और वो जो ऊपर दिख रहा है आपको, वो वहाँ पर साइंस हॉल है। छोटे मोटे जो फ़ंक्शंस है वो भी साइंस हॉल में हो जाते हैं। अब साइंस ब्लॉक से थोड़ा आगे बढ़ते हैं, घूम के हम साइंस ब्लॉक में ही पहुँच जाते हैं। वहाँ से भी रास्ता है जहाँ मैंने आपको पहले दिखाया केमिस्ट्री डिपार्टमेंट, वहाँ से भी रास्ता है और यहाँ से भी रास्ता है। और ये फिज़िक्स वाला डिपार्टमेंट है, ये पूरा ही जो साइंस जो ब्लॉक है उसका ही एरिया है। और यहाँ से आगे साइंस ब्लॉक के लिए रास्ता जाता है। तो मैं आपको थोड़ा सा आगे ले जाकर दिखाती हूँ। यहाँ से अंदर को साइंस हॉल की तरफ का भी रास्ता जाता है और यहाँ से जो एचपीयू की लाइब्रेरी है वो भी दिख जाती है। और एचपीयू की जो लाइब्रेरी है ना, वो एचपीयू की खूबसूरती को और ज़्यादा बढ़ा देती है। और ऊपर से ये हाल ही में रेनोवेट भी हुआ है तो अभी कुछ ज़्यादा ही अच्छा दिख रहा है। और साथ में आपको दिख रहा होगा कि ये डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स भी लिखा हुआ है। ये एचपीयू की लाइब्रेरी के सामने का गार्डन है, यहाँ पर बैठकर भी बच्चे पढ़ाई करते हैं। आजकल तो यहाँ पर काम चला हुआ है और ये जगह काफ़ी खाली लग रहा है। मैं बात करूँ एचपीयू की लाइब्रेरी की, तो यहाँ पे बिना लाइब्रेरी कार्ड के आप एंटर नहीं कर सकते हो। अगर आप एचपीयू के स्टूडेंट हो तभी आपको लाइब्रेरी कार्ड इशू होगा। साथ में ये ट्वेंटी फोर आवर वाली लाइब्रेरी है। यहाँ पे जो एचपीयू के जो पुराने स्टूडेंट हैं जिनके पास लाइब्रेरी कार्ड नहीं है वो भी पढ़ाई करते हैं। तो साथ में नीचे ज्ञानपथ है। एक्चुअल में इसको पिंक पेटल्स ज़्यादा बोलते हैं क्योंकि ये पिंक पेटल्स बेकर की यहाँ पे शॉप है, तो इसलिए यहाँ का जो भी स्टूडेंट है, टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ, तो यहाँ पे काफ़ी मतलब कि काफ़ी देर गप्पे शप्पे मारते हैं, मतलब मेल जुलाव वाला ही एरिया है ये। ये ठीक मेरे सामने नेताजी सुभाष चंद्र बोस बिल्डिंग है। यहाँ पे भी काफ़ी सारे एग्ज़ाम हो जाते हैं। ये यूनिवर्सिटी इंफॉर्मेशन ऑफ टेक्नोलॉजी और बायोसाइंसेस डिपार्टमेंट है। और ये साथ में पिंक पेटल के ठीक सामने ये जो बिल्डिंग दिख रहा है नीचे की तरफ, यहाँ पे जो ट्राइबल स्टूडेंट है उनके लिए कोचिंग होती है I S H S की। तो साथ में ये आपको दिखेगा एक काफ़ी बड़ा सा ये बिल्डिंग है। तो यहाँ पे भी काफ़ी सारे नए डिपार्टमेंट्स बने हैं, ज्योग्राफी डिपार्टमेंट भी इसी में ही है। तो ये आगे की तरफ रास्ता जाता है ऑडिटोरियम और वीसी के ऑफिस की तरफ। तो मैं आगे बढ़ रही हूँ, आपको दिखाती हूँ मैं। यहाँ से अंदर है एचपीयू का ऑडिटोरियम। यहाँ पे जितने भी फंक्शंस होते हैं एचपीयू में, चाहे वो बड़े लेक्चर्स हो, चाहे कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, तो वो इसी ऑडिटोरियम में होता है। साथ में ये वाइस चांसलर का ऑफिस है और ये जो आगे को रास्ता जा रहा है ये जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक और जो शेड्यूल का सेंटर है वहाँ की तरफ ये रास्ता आगे जाता है।
फ्रेंड्स, ये एचपीयू का ऑडिटोरियम है। एचपीयू में जितने भी फंक्शंस होते हैं वो इसी ऑडिटोरियम में होते हैं और ये साथ में वीसी का ऑफिस है। अंदर हमें ये जाने देंगे नहीं, इसलिए मैं आप सभी को आगे लेके जा रही हूँ। ये सामने आईस्टूल का सेंटर है। यहाँ पे कई स्टूडेंट आईस्टूल के थ्रू पढ़ाई करते हैं। यहाँ पे आईस्टूल की लाइब्रेरी भी है। अगर आपको कोई काम रहता है आईस्टूल से तो आपका यहीं पर काम हो जाएगा। और ठीक इस आईस्टूल के सामने आपको एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक, जिसको एडम ब्लॉक भी बोलते हैं यहाँ पर, वो आपको यहाँ दिख जाएगा। पूरे हिमाचल से जो भी स्टूडेंट आते हैं अंडर ग्रेजुएट या मतलब कि आ, मतलब कि आगे के जो मतलब कि बीए के, बीकॉम के, बीएससी के जितने भी स्टूडेंट होते हैं उनके भी जो प्रॉब्लम्स रहते हैं वो यहीं एडम ब्लॉक में ही सॉल्व होते हैं। तो ज़्यादातर स्टूडेंट एडम ब्लॉक के लिए ही आते हैं और यहाँ पर ही उनका ज़्यादा काम रहता है। साथ में यहाँ से अंदर एक कैफेटेरिया भी है और आपको यहाँ साथ में एटीएम भी दिख जाएगा। अगर आपको कुछ पता नहीं चल रहा है यहाँ पर तो आप ये जो मेन गेट है यहाँ से अंदर एंट्री कीजिए। यहाँ पर एक काउंटर है, वहाँ पे पूछताछ कीजिए, वो आपको बता देंगे कि आपका काम कहाँ पर होगा। पिछले कुछ समय पहले यहाँ पे रेनोवेशन का काम चला था, इसलिए यहाँ पे काफ़ी सारा जो पुराना सामान है वो बाहर निकाल दिया गया है और कुछ एक नई चीज़ें यहाँ पे ऐड हो चुकी है। ये अंदर से कुछ इस तरह दिखता है एडम ब्लॉक। और अगर आपको जो भी काम है पहले आप यहाँ बाहर पूछताछ करोगे, इस गेट से अंदर आओगे और ऊपर काफ़ी सारे फ्लोर है, तो आप आपका जहाँ पर काम है आप वहाँ जाइए और काम कीजिए। ऊपर वैसे कंप्यूटर लैब है, ज़्यादातर काम इसी कंप्यूटर लैब से आपके सॉल्व हो जाते हैं। बाकी आप सभी के और काम है तो आपको अपने अपने डिपार्टमेंट जाना पड़ेगा। एडम ब्लॉक के बाद ज़्यादा कुछ आता नहीं है। मैं भी इस रास्ते से नीचे उतर चुकी हूँ। यहाँ से आगे फैकल्टी हाउस है एचपीयू का और साथ में जो बसेस जाती है एचपीयू की अलग अलग जगहों में शिमला के वो है और दो तीन ढाबे हैं जहाँ पे आप लंच ब्रेकफास्ट डिनर कर सकते हो। तो मैंने कोशिश की आप सभी को कि अच्छा सा एक टूर आपको एचपीयू का करवाऊँ। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, ये था पूरा एचपीयू का कैंपस। हो सकता है दोस्तों इसमें कुछ एक चीज़ें मैं आपको ना दिखा पाई हो, उसके लिए माफ़ी मांगना चाहूँगी। अगर आप में से कई स्टूडेंट एचपीयू आते हैं तो मैं आप सबको यही कहना चाहूँगी कि यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन, स्टूडेंट एक्टिविस्ट काम करते हैं, तो आप उनसे ज़रूर कॉन्टेक्ट करके आना, इससे आपको ही मदद रहेगा, आपके जो भी काम है वो हो जाएंगे। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि वही सब कुछ करके देंगे, लेकिन हो सकता है आपकी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स उनसे बात करके ही सॉल्व हो जाए। फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में अगले किसी टॉपिक पे, तब तक के लिए बाय बाय।